हेलो बच्चों, कैसे हो? आशा है आप लोग अच्छे होंगे। और मेरा नया वीडियो है अधिवास पर है, nirala का है, सूर्यकांत त्रिपाठी nirala का है। इसको पहले हम पंक्ति पढ़ते हैं, उसके बाद आएंगे शब्दार्थ पर, व्याख्या पर। ओके, तो पढ़ें। कहाँ मेरा अधिवास कहाँ, क्या कहा रुकती है गति जहाँ, भला इस गति का शेष संभव है क्या, करुण स्वर का जब तक मुझ में रहता है आवेश। मैंने मैं शैली अपनाई, देखा दुखी एक निस्भाई, दुख की छाया पड़ी हृदय में मेरे, कर उमड़ वेदना आई। उसके निकट गया मैं धाय, लगाया उसे गले से हाय, फंसा माया में हूँ निरुपाय, कहो कैसे फिर गति रुक जाए। अब आते हैं हम लोग शब्दार्थ पर। अधिवास मतलब निवास स्थान, धाय मतलब दौड़कर, मैं की शैली मतलब आत्मपरक शैली। प्रस्तुत कविता में छायावाद के वरिष्ठ कवि महाराणा महाप्राण सॉरी महाप्राण nirala रचित परिमल कृति से यह संकलित है। और यहाँ कवि ने अपने निवास स्थान तथा अपने वास्तविक घर के विषय में अपनी जिज्ञासा को प्रकट किया है। प्रस्तुत पंक्ति में nirala जी यह जानना चाहते हैं कि मेरा निवास स्थान कहाँ है, मैं कहाँ का रहने वाला हूँ, मेरी चेतना को कहाँ आश्रय मिलता है। कवि की चेतना यही है, इसमें कितनी सच्चाई है, इसकी चेतना गति कहाँ पहुँचकर रुक जाएगी। कवि को विश्वास है कि जब तक उसकी व्यथा का स्वर जागता रहेगा तब तक उसके चेतना की गति रुक नहीं सकती। कवि ने मैं की शैली अर्थात आत्मपरक शैली में अपने जीवन के सुख दुख को व्यक्त किया है, परंतु एक भाई की पीड़ा ने कवि को इस प्रकार प्रभावित किया कि उसके हृदय में भाई के प्रति करुणा की भावना उत्पन्न हो गई। कवि दौड़कर उसके समीप जाकर उसे गले से लगा लिया। कवि अपनी प्रकृति के कारण संसार के लोगों की करुणा में फंस गया। ऐसी स्थिति में कवि के जीवन और भावलोक की गति किस प्रकार अवरुद्ध हो सकती है। पहली पंक्ति हो गया। अब ये दूसरी पंक्ति जो अंतिम है, उसकी अश्रु भरी आंखों पर मेरे करुणांचल का स्पर्श, करता मेरी प्रगति अनंत, किंतु तो भी मैं नहीं विमर्श। छूटता है यद्यपि अधिवास, किंतु फिर भी न मुझे कुछ त्रास।
त्रास का मतलब क्या होता है? भय। अनंत मतलब जिसका अंत न हो। विमर्श मतलब विचार। प्रस्तुत पंक्ति में कवि यह कह रहा है कि उसके हृदय ने उस पीड़ित भाई की आंसुओं से भरी आंखों का स्पर्श किया है। कवि ने उसे आत्मसात कर भाव जगत में धारण कर लिया। कवि के असीम प्रकृति का रहस्य भाई के प्रति करुणा का स्पर्श है। करुणा की अभिव्यक्ति के कारण ही कवि की कविता इतनी श्रेष्ठ बन सकी है। कवि केवल अपने भावों को ही सब कुछ नहीं समझता। यदि अधिवास में प्रतिष्ठा से उसका संबंध विच्छेद हो जाए तो भी उसे कोई भय नहीं है। ओके, तो आप लोग का एक छोटी सी जो कविता थी सूर्यकांत त्रिपाठी nirala का, जो कि ये आपका बीए हिंदी जनरल पेपर है, आज मैंने इसको कंप्लीट करवाया है। इसके बाद आएगा आप लोग का नेक्स्ट मैं कराऊंगी गहन है अंधकारा। ओके, गहन है यह अंधकार आएगा। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू।